हेलो माय यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हो आप सब? I hope you all are doing great. तो हमारा चल रहा है class 11 का chapter 1 और आज का टॉपिक है Dalton's atomic theory. तो देखो, जो सबसे पहली एटॉमिक थ्योरी दी गई थी वो दी थी सर जॉन डाल्टन ने इन द ईयर 1808। तो देखो, इतने टाइम पहले 1800s में ही एटॉमिक थ्योरी, सबसे पहली एटॉमिक थ्योरी दी गई थी, वो दी थी जॉन डाल्टन ने, ठीक है। तो हम इसके पोस्टुलेट्स करेंगे वन बाय वन और समझ के करेंगे और क्या इनमें कमियां रही वो भी देखेंगे। और देखो, ये आपके एग्जाम में किस तरह से पूछा जा सकता है, या तो आपको डायरेक्ट ही पोस्टुलेट्स पूछ ले डाल्टन के, ठीक है, या तो असर्शन रीज़न में भी कई बार ये पॉइंट्स पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अच्छे से हम इन्हें कर लेते हैं। तो देखो, फर्स्ट पॉइंट क्या दिया था जॉन डाल्टन ने, उन्होंने कहा था कि matter is made up of indivisible atoms, कि जो मैटर है वो बना है छोटे-छोटे एटम से जो कि इनडिविजिबल है। हालांकि ये आज के टाइम में ये वाला पॉइंट पूरी तरह से रॉन्ग है, क्योंकि क्या होता है कि we know that कि सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी तो होते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स, ठीक है, एटम के अंदर ही ये होते हैं, ठीक है। तो इनडिविजिबल कहना एटम को ये यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फर्दर हम इनके अंदर भी पार्टिकल्स है जो कि कह-, कहलाते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल्स, ठीक है। और ये बात ट्रू है कि ये मैटर बना होता है छोटे-छोटे बहुत सारे एटम से, ठीक है, लेकिन ये क्या है, फर्दर इसमें भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट में है all atoms of a given element have identical properties such as, क्या बोला था इन्होंने, मास, शेप और साइज, ठीक है। इनके अकॉर्डिंग कि जो सभी एटम्स है ऑफ अ गिवन एलिमेंट, किसी एक एलिमेंट के, जैसे मान लेते हैं कार्बन एक एलिमेंट है, ठीक है, तो कार्बन में क्या होगा, वी नो दैट कि कोई भी एलिमेंट किससे बना होता है, उसमें छोटे-छोटे क्या होता है, बहुत सारे एटम्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इनके अकॉर्डिंग इन्होंने क्या कहा था कि जो ये एटम्स हैं, all the atoms of a given element, जैसे ये कार्बन एलिमेंट है, इसके ये सारे क्या हैं, एटम्स हैं, ये सभी जो एटम्स हैं इनके आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज़ होगी, जैसे इनका मास, शेप एंड साइज, ठीक है। इसमें भी थोड़ी सी क्या हो गई थी, इसमें भी थोड़ा फेलियर आ गया था, क्यों? क्योंकि हम अगर मास की बात करें, ठीक है, एटम्स ले ले कार्बन के, हम कहेंगे कि कार्बन के सभी एटम्स की आइडेंटिकल प्रॉपर्टी है, लेकिन वी नो दैट कि आइसोटोप्स भी तो होते हैं, ठीक है। और अगर आपको पता हो कि आइसोटोप्स क्या होते हैं, आइसोटोप्स में क्या होता है, एटॉमिक नंबर सेम होता है आइसोटोप्स का, बट उनके जो मास नंबर्स है वो डिफरेंट होते हैं। लाइक कार्बन के आइसोटोप्स हम देखते हैं 6 आ जाएगा नीचे क्योंकि एटॉमिक नंबर सेम है, लेकिन इनके मास नंबर्स 12 एंड 14 होते हैं।
देखो आ गया ना डिफरेंट, पर ये पोस्टुलेट क्या कहता है कि all atoms of a given element have identical property, मतलब अगर कार्बन एक एलिमेंट है उसके जो सभी एटम्स हो गए उनकी आइडेंटिकल प्रॉपर्टी होनी चाहिए जिसमें मास भी आता है। अब यहाँ पर आइसोटोप के केस में ये रॉन्ग प्रूव हो गया, क्योंकि यहाँ देखो कि ये दोनों क्या है, ये भी तो कार्बन के ही एटम्स है, लेकिन इनके जो मासेस है वो तो डिफरेंट आ रहे हैं, ठीक है। एनी हाउ, लेकिन आपको ये एज सच लर्न करना है क्योंकि डायरेक्टली Dalton atomic theory पूछी जा सकती है, ठीक है। तो उस तर, उस टाइम पर दी थी तो कुछ एक उसमें फेलियर्स भी आए थे, लेकिन इतना भी उन्होंने उस टाइम पर डिस्कवरी करी, ये ही बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट पॉइंट क्या दिया था, atoms of, atoms of different elements differ in mass. अभी हमने एक ही एलिमेंट के एटम की बात करी थी और नेक्स्ट इन्होंने पॉइंट दिया था कि एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट, मान लो एक क्लोरीन है एक आर्गन है, ठीक है, हमने डिफरेंट एलिमेंट्स ले लिए, ठीक है। उन्होंने कहा था कि जो एटम्स है डिफरेंट एलिमेंट के, उनके सभी एटम्स में डिफर मास हो गए, मासेस सबके अलग अलग हो गए। अगर आप एटम्स लेते हो डिफरेंट एलिमेंट्स के, उनका मतलब था जैसे क्लोरीन एंड आर्गन है, they are different, different elements है ना दोनों, ठीक है। अब इनके हम एटम्स उठा ले, इन एटम्स के भी जो मासेस हो गए वो डिफरेंट हो गए, ठीक है। तो ये सही भी होता है, लेकिन एक्सेप्शन यहाँ पर भी फेलियर थोड़ी आ गई थी, ये हमेशा ट्रू नहीं होता बिकॉज वी हैव आइसोबार्स, ठीक है। अब आइसोबार देखो ज़रा क्या होते हैं। आइसोबार्स अगर आपने पढ़ा होगा लोअर क्लासेस में तो क्या होते हैं, आइसोबार्स के जो एटॉमिक नंबर होते हैं वो तो डिफरेंट होते हैं, लेकिन उनके मास नंबर सेम होते हैं। जैसे क्लोरीन का कौन सा आइसोटोप लेंगे, 40 वाला, ठीक है, एंड आर्गन का कौन सा लेंगे हम, आर्गन का भी 40 वाला। देखो ये दोनों डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, ठीक है, लेकिन इनके जो मासेज है वो क्या है, सेम है, लेकिन यहाँ तो कह रहा है कि डिफरेंट होने चाहिए, तो यहाँ पर भी थोड़ा फेलियर आ गया था इस लॉ में। लेकिन इतनी डिस्कवरी करना उस टाइम पर इनिशियली ये बहुत ज़्यादा अप्रिशिएबल है, ठीक है। तो ये देखो अगला पॉइंट हम करते हैं। अगला पॉइंट उन्होंने दिया था कि compounds are formed when atoms of different elements combine in a fixed whole number ratio, ठीक है। अब आप कहोगे ये स्टेटमेंट तो कहीं सुनी हुई लग रही है, तो यस, आपने ये सुना है लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन में, जो हमने पिछली वीडियोस में करा था लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन की, वहाँ पर भी यही था। तो डाल्टन ने भी यही कहा कि जो कंपाउंड है वो बनते हैं जब atom of different elements combine करें in a fixed whole number ratio, या फिर आप कह सकते हो इन अ सिंपल रेशो। उनके अकॉर्डिंग जैसे कार्बन ऑक्सीजन से कंबाइन करेगा तो ये बनाता है carbon dioxide, we all know that, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो आपस में कंबाइन कर रहा है किस रेशो में, मतलब वन कार्बन के लिए दो ऑक्सीजन का होना ज़रूरी है, ठीक है। वन ऑक्सीजन, वन कार्बन के लिए दो ऑक्सीजन के एटम्स का होना ज़रूरी है, इस रेशो में ये कंबाइन कर रहा है और ये रेशो हमेशा ही फिक्स रहता है, जो कि लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन भी कहता है, ठीक है। और देखो यहाँ नेक्स्ट पॉइंट हम कर लेते हैं, chemical reactions are rearrangement of atoms. जो केमिकल रिएक्शन होती है उनमें रीअरेंजमेंट ऑफ एटम्स होता है, ठीक है। तो देखो डाल्टन के हिसाब से कि जो रिएक्शन में जस्ट रीअरेंजमेंट ऑफ एटम होता है, उन्होंने कोई कॉम्बिनेशन ऑफ एटम्स के बारे में नहीं कहा, ठीक है। फर्दर आगे जाके किसी और साइंटिस्ट ने इस पर बात करी कि एटम्स जो है वो कंबाइन करते हैं और मॉलिक्यूल्स भी बनते हैं, ठीक है, by the combination of atoms. But उन्होंने कहा, क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि chemical reactions are rearrangement of atoms. Chemical reactions में जस्ट एटम्स की रीअरेंजमेंट होती है, ठीक है। कैसे हम समझेंगे इसको, जैसे हम एक रिएक्शन ले लेते हैं, आयरन का रिएक्शन विद वाटर, तो ये बना एफ ई ओ और हाइड्रोजन गैस निकल गई यहाँ से, ठीक है। अब आप ये चीज़ देखो, chemical reactions are rearrangement of atoms. अब इनके अकॉर्डिंग क्या ये कह रहे थे, जैसे ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन यहाँ से रीअरेंज होके आयरन के साथ लग गया और हाइड्रोजन बाहर हो गया, ठीक है। इनके अकॉर्डिंग जस्ट क्या होता है, एक एटम दूसरे एटम के पास चल जाता है या फिर उनका रीअरेंजमेंट होता रहता है, ठीक है, केमिकल रिएक्शंस में। तो ये चीज़ उन्होंने कही थी। और लास्ट क्या पॉइंट है, atoms are neither created nor destroyed in a chemical reactions. जो एटम होते हैं ना ही आप केमिकल रिएक्शन में उन्हें कहीं से क्रिएट कर सकते हो एक्स्ट्रा, ना ही उन्हें डिस्ट्रॉय कर, कर सकते हो। बस क्या होता है, यही जो ऊपर वाला पॉइंट है, उनका रीअरेंजमेंट होता है, एक फॉर्म से वो दूसरे फॉर्म में जाते रहते हैं। तो ये क्या है, ये law of conservation of mass को भी क्या करता है, यहाँ पर सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो आपने एक बात नोटिस करी होगी, जो डाल्टन की एटॉमिक थ्योरी है वो काफ़ी हद तक वो काफ़ी हद तक लॉज ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशंस को क्या कर रही है, सेटिस्फाई करवा रही है, ठीक है। बाकी अगली वीडियो में हम करेंगे डाल्टन के लिमिटेशन, Dalton's atomic theory की जो लिमिटेशंस आई थी, जो जो चीज़ें इन्होंने नहीं कही थी या फिर रॉन्ग कही थी, फॉल्स थी, तो उन्हें हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको ये यूज़फुल लगा होगा। इसी तरह की वीडियोस के लिए चैनल से जुड़े रहिए और तब तक अपनी पढ़ाई अच्छे से कीजिए और अपना ध्यान रखिए। Bye bye.